हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है LearnIT के एक और नए वीडियो में। और बिना टाइम वेस्ट किए चलिए नया टॉपिक शुरू करते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं Topic 2 के बारे में, जो कि है यूनिट 2 SPORTS AND NUTRITION का। तो अब हम बात करते हैं सबसे पहले टॉपिक की, जो कि है vitamins, और हम इसके बारे में अब डिटेल में बात करने वाले हैं। विटामिन जो कंपाउंड है वो बना हुआ है बेसिक कंपाउंड से, जिसको बोलते हैं कार्बन से। मतलब vitamins के अंदर जो बेसिक कोर कंपाउंड है वो है कार्बन से बना हुआ। नेक्स्ट, ये करता क्या है, ये आपकी ग्रोथ और आपकी बॉडी की नॉर्मल फंक्शनिंग या वर्किंग में मदद करता है। अब चाहिए तो बेसिकली ये बहुत ही कम क्वांटिटी में, और इसका जब हम यूज़ कर लेते हैं या बॉडी के अंदर कंज्यूम कर लेते हैं तो कितनी बार ये कंटिन्यूसली मंथ के लिए या कम से कम साल भर के लिए आपकी बॉडी के अंदर स्टोर्ड रहता है। बट कुछ कुछ की रिक्वायरमेंट आपको कंटिन्यूस चाहिए रहती है, इसलिए हमें उसे फ्रेशली एब्जॉर्ब करना पड़ता है या रोज़ की रोज़ या कंटिन्यूसली लेना पड़ता है। अब vitamins को भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है फैट सोल्यूबल vitamins और सेकंड है वाटर सोल्यूबल vitamins. Fat soluble की बात करते हैं तो वहाँ पर तीन कोर कंपोनेंट लगते हैं, one is carbon, hydrogen and oxygen. और इससे हमें कुछ vitamins मिलते हैं जैसे कि ए डी ई के, किसके अंदर आता है, वाइट फैट सोल्यूबल vitamins के अंदर आता है। और वाटर सोल्यूबल vitamins की जहाँ तक बात करते हैं तो ये बना होता है नाइट्रोजन और sulphur as a core compound, और ये सोल्यूबल होता है वाटर में, इसीलिए इसका नाम है वाटर सोल्यूबल vitamins. इसके अंदर आपको बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी आसानी से देखने को मिल जाएगा। तो अब हम बात करते हैं पहले टॉपिक के बारे में, जो कि था fat soluble vitamins. Fat soluble vitamins के चार टॉपिक्स थे जिसके अंदर हमने पढ़ा था, या चार टाइप्स थे। तो पहला था विटामिन ए। करता क्या है, आपकी बॉडी की नॉर्मल ग्रोथ को मेंटेन करता है। अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है तो आपको नाइट ब्लाइंडनेस की बीमारी हो जाएगी, और ये आपकी किडनी, नर्वस सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम को भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट करेगा अगर विटामिन ए की कमी है तो। सोर्सेस की बात करते हैं, मतलब हमें ये vitamins किस चीज़ से मिल सकते हैं, तो मिलता है मिल्क, दही, घी, अंडा, मछली, टमाटर एटसेट्रा से। सेकंड बात करते हैं विटामिन डी के बारे में। तो ये क्या करता है, आपके जो टीथ हैं और बोन्स हैं जो बने होते हैं calcium से, उसको फॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट है बहुत। ये आपकी बॉडी के अंदर calcium और phosphorous को एब्जॉर्ब करने में भी बहुत मदद करता है। इसकी डेफिशिएंसी अगर आपकी बॉडी के अंदर हो जाती है तो आपको रिकेट्स या आपकी बोन्स सॉफ्ट हो जाएगी और आपको दांतों की डिसीज हो जाएगी या बीमारी हो जाएगी। इसके अगर सोर्सेस की बात करते हैं तो होता है एग, यॉक एटसेट्रा के अंदर। विटामिन ई की जहां तक बात करते हैं तो ये आदमी और औरतों के अंदर फर्टिलिटी को इंक्रीज करता है। यह आपके एड्रिनल और सेक्स ग्लैंड्स की प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है या रिक्वायर्ड है। इसकी डेफिशिएंसी से आपकी मसल्स वीक हो सकती है और आपका हार्ट भी फंक्शनिंग वीकली करेगा। सोर्सेस हरी सब्जियां हैं, स्प्राउट्स है, कोकोनट ऑयल है, विटामिन के की बात करते हैं तो यह आपके ब्लड में थक्का जमाने का काम करता है। मतलब जब भी आपको लग जाती है और ब्लड बाहर आने लग जाता है तो वहाँ पर जो क्लॉटिंग होती है या थक्का जमता है, बाहर पपड़ी जम जाती है, उसको जमाने में मदद करता है। अगर विटामिन के की आपकी बॉडी में कमी है तो आपको अनीमिया हो सकता है, मतलब आपका जो ब्लड क्लॉट है वो आसानी से नहीं होगा। सोर्सेस की बात करें तो कॉलीफ्लावर, पालक, पत्ता गोभी, टमाटर एटसेट्रा है। तो अब हम बात करते हैं सेकंड टॉपिक के बारे में, जिसको कहते हैं water soluble vitamins. Water soluble vitamins के अंदर हमने दो पार्ट्स पढ़े थे, जो कि पहला था विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और सेकंड था विटामिन सी। विटामिन बी के अंदर 12 किस्म के vitamins आते हैं। एग्जाम्पल आप ले सकते हो B one, B two, B three, B six and B twelve. ये कुछ एग्जाम्पल्स है विटामिन बी कॉम्प्लेक्सेस के। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? ये आपकी बॉडी के अंदर ग्रोथ, प्रॉपर फंक्शन करना हार्ट का, लिवर का, किडनी का, और आपको एक स्मूथ स्किन प्रोवाइड करने में मदद करता है। इसकी डेफिशिएंसी या कमी होने के कारण आपको कुछ डिसीजेज हो सकती है, जैसे कि बेरी बेरी डिसीजेस, पेलेग्रा, और आपकी इम्यूनिटी भी कमज़ोर हो सकती है या कम हो सकती है। अगर आप सोर्स की बात करते हैं तो आपको इसका सोर्स कहाँ से मिलता है, तो मिलता है वीट से, मिल्क से, nuts, egg yolk, sprout etcetera से। तो अब हम बात करते हैं विटामिन कॉम्प्लेक्सेस के बारे में, मतलब बी कॉम्प्लेक्सेस के बारे में। तो पहला इसमें टाइप आता है विटामिन बी वन, जिसको हम थायमिन के नाम से भी जानते हैं। ये आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी रिलीज करता है खाने से और आपको नॉर्मल जो भूख लगती है उसको भी इंक्रीज करता है। यह आपके नर्वस सिस्टम के फंक्शनिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेकंड बात करते हैं विटामिन बी टू के बारे में, जिसको हम रिबोफ्लेविन के नाम से जानते हैं। ये भी आपकी बॉडी के अंदर फूड से एनर्जी प्रोवाइड करता है, आपकी विजन को बढ़ाता है, मतलब देखने की जो क्षमता है उसको अच्छा रखता है, आपकी स्किन को हेल्दी रखता है, और ये आपकी बॉडी के अंदर जो अमीनो एसिड प्रेजेंट है, जिसको बोलते हैं ट्रिप्टोफैन, जो प्रोटीन को बनाने में काम आता है, उसको कन्वर्ट करता है नाइसिन में। विटामिन बी थ्री का नाम है नाइसिन। ये क्या करता है, आपकी बॉडी के अंदर जितना भी फूड है उसको मेटाबोलाइज करता है और आपको एनर्जी प्रोवाइड करता है, मतलब यूज अप करके उससे एनर्जी प्रोवाइड करता है। बी थ्री और भी चीज़ों में इन्वॉल्व होता है, जैसे कि एनर्जी को प्रोड्यूस करने में, एंजाइम के फंक्शन के लिए, डाइजेशन के लिए, खाने के एपेटाइट को बढ़ाने के लिए, आपकी स्किन को हेल्दी और नर्व सिस्टम को हेल्दी रखने के लिए भी काम करता है। तो अब हम बात करते हैं विटामिन बी सिक्स के बारे में, जिसको हम कहते हैं पायरिडॉक्सिन। ये पायरिडॉक्सिन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है प्रोटीन और ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म का, और ये आपकी बॉडी के अंदर फॉर्मेशन करता है हीमोग्लोबिन का। हीमोग्लोबिन क्या है, एक कंपोनेंट है आरबीसी का, मतलब रेड ब्लड सेल्स का, और रेड ब्लड सेल्स का काम है ऑक्सीजन को कैरी करना। विटामिन बी आपकी बॉडी के अंदर जो लिम्फ नोड है या थाइमस ग्लैंड है, उन दोनों को भी हेल्दी रखने में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
विटामिन बी ट्वेल्व की बात करें तो उसको हम कोबालामिन के नाम से जानते हैं। यह आपकी बॉडी के अंदर जेनेटिक मटेरियल को बिल्ड करता है, आपकी नॉर्मल आरबीसी का प्रोडक्शन करता है और आपके नर्वस सिस्टम को मेंटेन रखता है या हेल्दी रखता है। और लास्ट में आता है विटामिन सी। इस विटामिन सी को आप एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से जानते हैं। ये वाटर के अंदर सोल्यूबल होता है, इसीलिए इसको वाटर सोल्यूबल विटामिन भी कहा जाता है। ये बॉडी के अंदर बेसिकली स्टोर नहीं हो सकता ह्यूमन की, पर बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल इसको आसानी से अपनी बॉडी के अंदर प्रोड्यूस कर लेते हैं, पर ह्यूमंस के पास ये पावर नहीं है। इसीलिए विटामिन सी हमको क्या चाहिए, रेगुलरली चाहिए। सी आपकी बॉडी के अंदर प्रॉपर ग्रोथ, डेवलपमेंट और आपके जो जख्म है उसको ठीक करने में मदद करता है। नेक्स्ट बात करें तो कोलेजन टिश्यूज जो कि हेल्दी टीथ के लिए इंपॉर्टेंट है, गम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, उसको भी मैन्युफैक्चर कौन करता है, vitamin C. Blood vessels, bones और इनको भी अच्छा या हेल्दी कौन रखता है, विटामिन सी। इसकी डेफिशिएंसी से आपकी बॉडी के अंदर स्कर्वी हो सकता है। तो अब हम बात करते हैं कि वेट कंट्रोल के लिए कैसे खाना चाहिए। तो पहले बात करते हैं कि खाना हमको है क्या। पहले तो राइट अमाउंट ऑफ फूड हमको यूज़ करना पड़ेगा या खाना पड़ेगा जिसके अंदर सारे के सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हो, जो हमारी बॉडी के अंदर अच्छी तरीके से प्रॉपर क्वांटिटी में हमें मिले और हम उसको क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकें। ज़्यादा खाना खाने से मोटापा आ सकता है जिसको बोलते हैं ओबेसिटी, और कम खाने से आप अंडरवेट रह सकते हैं, मतलब आपका वजन कम हो जाएगा। इसीलिए हमें बिल्कुल अप्रोप्रिएट या एग्जैक्ट इक्वल अमाउंट में ही खाना खाना पड़ेगा अगर आप हमको हेल्दी रहना है तो। अगर हेल्दी वेट की बात करें तो यहाँ पर 19 से 25 के बीच में जो BMI अगर होता है, BMI क्या है, bodymassindex, तो आप क्या हैं, हेल्दी हैं। अगर आपका BMI 25 से 29 तक जाता है एक वयस्क के अंदर, मतलब अडल्ट के अंदर, तो आप ओवरवेट की कैटेगरी में आते हैं। और अगर आपका BMI 30 से ऊपर चले गया है तो वहाँ पर ओबेसिटी की कैटेगरी आ जाती है, मतलब मोटापा 1, मोटापा 2 और मोटापे 3 की कैटेगरी आ जाती है, मतलब ओबेस 1, ओबेस 2 और ओबेस 3 की कैटेगरी आ जाती है। अगर आप देखें कि एक दिन में आप जो खाना खाते हैं वो कितना कैलोरीज होता है, 3500 कैलोरीज होता है, और 3500 कैलोरीज ही इक्वल करती है एक पाउंड ऑफ फैट का। तो अगर आप देखें कि 500 कैलोरी भी आप एक दिन की कट ऑफ करें अगर 3500 कैलोरीज में से, तो आप एक महीने में, एक सप्ताह में सॉरी, आप अपना क्या कर सकते हैं, एक पाउंड ऑफ फैट को लूज कर सकते हैं बॉडी से। इस तरीके से आपका वेट कंट्रोल आप कर सकते हैं। अब हम वेट कंट्रोल के कुछ टिप्स के बारे में पढ़ेंगे जिससे हमें पता पड़ेगा कंट्रोल को प्रॉपर ईटिंग के मेथड से कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो पहला टॉपिक आता है अवॉइडिंग कॉमन पिटफॉल। अब इसका मतलब ये है कि हम कितनी बार ऐसे छलावे में आ जाते हैं जिसमें हम क्या करते हैं, diet चार्ट बना लेते हैं, क्विक पिल्स को यूज़ कर लेते हैं, स्लिमिंग पिल्स को यूज़ कर लेते हैं, दवाइयाँ खाते हैं पतले होने के लिए, पर ऐसा कुछ होता नहीं है। हेल्दी रहने के लिए हम दवाइयाँ ले लेते हैं।
पर अल्टीमेटली ये हमें कहाँ ले जाता है? फेलियर की तरफ, क्योंकि ये बिल्कुल भी रियलिस्टिक नहीं होता। मतलब हम एक या दो दिन पंद्रह दिन कर लेते हैं, उसके बाद वापस से हम ज़ीरो पे आ जाते हैं। तो हमें ऐसा प्लान प्रिपेयर करना चाहिए जो बहुत रियलिस्टिक हो, जिसको हम आगे तक ले जा सकें, बीच में हमको फेलियर का सामना नहीं करना पड़े। सेकंड पॉइंट होता है put a stop to emotional eating. अब हमेशा हम हमारी भूख को मिटाने के लिए नहीं खाते, कितनी बार हमें कंफर्ट के लिए या हमको कुछ स्ट्रेस है उससे रिलीव मिलने के लिए हम क्या करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट या अच्छी चीज़ों को खाना पसंद करते हैं, जो धीरे-धीरे हमारी बॉडी के अंदर वेट को क्या करता है, है। तो हमें इमोशनल ईटिंग को भी क्या करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा या कम करना पड़ेगा। थर्ड टॉपिक आता है tune in what you eat. मतलब अगर आप किसी डेस्क के पे बैठ के खा रहे हैं, वर्क करते हुए खा रहे हैं या टीवी स्क्रीन के सामने खा रहे हैं, तो हो सकता है आपको पता ना पड़े, पर आप फूड को क्या करोगे, ज़्यादा कंज्यूम कर लोगे। और अगर आपने इससे निजात पा लिया या इससे आपको इस टेंडेंसी से आपने कंट्रोल कर लिया अपने आप को, और आप क्या करने लगे, खाने को ज़्यादा इंजॉय करने लगे, कौन सी चीज़ को कैसे यूज़ करना है, यूटिलाइज़ करना है और कैसे नरिशिंग और हम खाने को इंजॉयबल बना सकते हैं, इसके बारे में अगर आपने जान लिया तो आप क्या कर सकते हैं, वेट को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। और आगे टॉपिक्स के बारे में बात करते हैं तो लिखा हुआ है fill up with fruits, veggies and fibre. इसका मतलब है अगर आपको पतला होना है तो ऑब्वियसली आपको कैलोरीज को तो ज़रूरत है ही और कैलोरीज कम भी होनी चाहिए। पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम क्या करें, अपने खाने को कट ऑफ कर दें। उसके बजाय आप क्या कर सकते हैं, अच्छे फूड को, मतलब जो फूड आपको कैलोरीज ज़्यादा ना करे और आपकी भूख को भी मिटा दे, वैसे चूज़ करें। इसका मतलब है choose your food wisely. Next आता है इंडल्जिंग विदाउट ओवर इंडल्जिंग। इसका मतलब है आप कभी-कभी क्या करते हैं, बिल्कुल ही डिनाई कर देते हैं आइसक्रीम, कुकीज़, चिप्स को यूज़ करने से, पर ऐसा हो नहीं सकता लंबे समय तक। तो हम क्या कर सकते हैं, उसको मना करने से अच्छा है कि आप उसका कंजप्शन क्या कर दें, कम कर दें, सीमित कर दें। Next is taking charge of your food environment. इसका मतलब यह है कि आप अपने आसपास का एनवायरनमेंट जैसा रखेंगे वैसा ही आपके फूड की हेल्दी हैबिट्स भी बनेगी। अगर आप अपने आसपास हेल्दी हैबिट्स रखेंगे खाने की तो हेल्दी हैबिट्स बनेगा। अगर आप आपके आसपास जंक फूड का एक माहौल रखते हैं तो ऑब्वियसली आपके लिए जंक फूड यूज़ करना या खाना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। लास्ट बात करते हैं तो मेकिंग हेल्दी लाइफस्टाइल चेंजेस। अगर आप अपनी लाइफ के अंदर थोड़ी थोड़ी सी हेल्दी लाइफस्टाइल को ले आएंगे तो ऑब्वियसली से आपको ये बेनिफिट ही करेगा और आपकी हेल्दी लाइफ ही रहेगी।
अब हम बात करते हैं कि एक हेल्दी वेट है क्या। इसको असेस करने के लिए बहुत ही सिंपल है कि आपको अपना बॉडी कंपोजिशन को अंदर अकाउंट में लेना पड़ेगा। अकाउंट में अगर लेते हैं तो यहाँ पर दो चीज़ डिवाइड हो जाती है। एक तो आपका बॉडी वेट मतलब लीन बॉडी मास कितना है, मतलब मसल्स और बोन को मिला के कितना वेट है और आपके अंदर फैट का कितना वेट है। इन दोनों का अगर आप क्राइटेरिया मेंटेन करके चलोगे तो आपको एक हेल्दी वेट के बारे में पता पड़ेगा। अगर हम नॉर्मल हेल्दी वेट की बात करते हैं तो वहाँ पर जो परसेंटेज ऑफ रेशियो होना चाहिए वो होना चाहिए 20% ही फैट होना चाहिए एक पर्सन की बॉडी के अंदर। अगर हम मेन की बात करते हैं तो 20% और अगर विमेन की बात करते हैं तो 30%। इन दोनों के बीच में ही रेशियो कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर एक पर्सन को मेंटेन करना है अपना हेल्दी वेट या चेक करना है अपना हेल्दी वेट तो वो BMI की कैटेगरी से चेक कर सकता है। BMI क्या है? bodymassindex है, जिससे पता पड़ता है कि आपकी बॉडी के अंदर कितना परसेंटेज ऑफ फैट प्रेजेंट है। तो अब हम बात करते हैं bodymassindex के बारे में, मतलब BMI के बारे में। इसको कैलकुलेट क्यों करते हैं? क्योंकि बॉडी के अंदर जो फैट को कैलकुलेट करना होता है उसके कैलकुलेशन के लिए bodymassindex रिक्वायर्ड होता है। अब इसका जो बेसिस है वो ये है कि हमको दो चीज़ चाहिए, फर्स्ट हाइट और सेकंड होना चाहिए वेट। अब ये दोनों के अंदर अप्लाई होता है, एक अडल्ट मैन के अंदर भी और एक अडल्ट वीमेन के अंदर भी। अगर आपको BMI को कैलकुलेट करना है तो आपको अपना वेट लेना पड़ेगा किलोग्राम के अंदर और उसको डिवाइड करना पड़ेगा हाइट जो कि मीटर्स में होनी चाहिए, और उसको वापस से डिवाइड करना पड़ेगा हाइट से। मतलब हाइट को दो बार मल्टीप्लाई करके, स्क्वायर से मल्टीप्लाई करके आपको डिवाइड करना पड़ेगा वेट से। इसका एग्जाम्पल इतना सिंपल सा है कि आपको इस फॉर्मूले के लिए, BMI के फॉर्मूले के दो चीज़ रिक्वायर्ड है। पहली तो हाइट, सेकंड होता है वेट। हाइट चाहिए मीटर में तो यहाँ पर 1.70 मीटर्स में है, और सेकंड होता है वेट, वेट चाहिए किलोग्राम में तो यहाँ पर 70 केजी का एक पर्सन है। तो इसका BMI अगर कैलकुलेट करेंगे तो बॉडी वेट से आप डिवाइड करेंगे हाइट मीटर में स्क्वायर के, मतलब 70 divided by 1.70 square, which means 70 divided by 1.70 into 1.70, तो आंसर आता है यहाँ पर 24.22। इसका मतलब ये ऐसा पर्सन जिसकी हाइट 1.70 मीटर्स थी और उसका वेट 70 केजी था, तो उसका जो BMI निकला है वो है 24.22। यहाँ पर हमको टेबल मिलती है BMI की कि BMI को कैलकुलेट करने के बाद हमको कैसे पता पड़ेगा कि कोई चीज़ अंडरवेट है, नॉर्मल है, ओवरवेट है या ओबेस है। तो इस टेबल से हमको यही पता पड़ेगा। एक साइड में आपको BMI की लिस्ट है, एक साइड में वेट का स्टेटस है। मतलब जितना BMI होगा उसके अकॉर्डिंगली आपका वेट नॉर्मल है, ओवरवेट है, ओबेस है या अंडरवेट है, वो पता पड़ेगा। अब पहले बात करते हैं बिलो 18.5 लिखा हुआ है, उसके सामने लिखा है अंडरवेट। इसका मतलब है जो भी पर्सन 18.5 के नीचे आएगा उसका वजन बहुत ही ज़्यादा कम होगा। सेकंड, 18.5 से 24.9 तक जो भी पर्सन आएंगे उसका वेट नॉर्मल होगा, मतलब उसके अंदर फैट का परसेंटेज कम है और उसके अंदर लीन बॉडी मास अच्छा है।
नेक्स्ट बात करते हैं 25.0 से 29.9 में जो पर्सन आते हैं वो कहलाते हैं ओवरवेट। और लास्ट में जो 30.0 है या इससे अबव हो जाते हैं वो ओबेस 1 2 3 की कैटेगरी में आ जाते हैं। तो इसके पहले जो हमने एक सॉल्यूशन पढ़ा था जिसके अंदर हमने पढ़ा था कि वो पर्सन का जो BMI था वो था 24.22, तो उससे हमको पता पड़ता है कि उसका जो स्टेटस है वो किस कैटेगरी में आता है, नॉर्मल वेट की कैटेगरी में आता है। तो इस तरीके से आप इस टेबल को पढ़ के या इस फॉर्मूले को लगा के किसी भी पर्सन का bodymassindex आसानी से निकाल सकते हैं। आशा है कि आपको सारे टॉपिक्स इजीली समझ में आ रहे होंगे। हम LearnIT पे आपके लिए इजी और सिंपल लर्निंग मटेरियल बनाते रहते हैं, जिसके कारण आपकी लर्निंग और लिसनिंग कैपेबिलिटीज़ इंक्रीज होती रहेगी। अगर आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है या आपको कोई टॉपिक हार्ड लगता है या कुछ टॉपिक को आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको हमारा वर्क अच्छा लगता है तो प्लीज़ उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को हिट करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप अपडेटेड रहें। Stay healthy, stay fit, bye bye.